हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आपको इस तरह का बोर्डर बनाना बता रहे हूं जो कि आप किसी भी लेडिस कार्डिकन या बच्चों की छोटे बच्चों की फ्रॉक में या बटन पट्टी में बना सकते हूं जो कि बनावा बहुत ही सुन्दर लगता है चलो स्टार्ट करते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेर करना ना भूले और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें सबसे पहले हम पहले उसके लिए मिचे फोर फंदे तो हम फोर फंदे डाल लेते हैं और जो फिर्स्ट सिलाई है उसको हम ऐसे ही बना लेते हैं नोर्मल जैसे बनाते हैं वान टू थ्री और फोर अब दूसरी सिलाई के लिए पहले फंदे को तो हम इसी तरह से उठा लेंगे और फिर धागे को आगे की साइड पर के दो फंदे बनाएंगे यह हमारे तीन esadhyay हो गए बचह ते में यहां पहले बनाएंगे जाले बनाएंगे अब सिलाई बिलकुल प्लेया जैसे लगाते हैं नॉर्मलवी स्थी लगा देएंगे और इस सेट फिर से पहले फंदे को इसी तरह उठाके फिर धागे को आगे करेंगे और दो फंदे बना लेंगे और दो के बाद हम फिर से एक जाली डालेंगे जाली बैसे डालें धागा आगे की साइडी करके फंदे में ऐसे डालके सिलाई के उपपर से फंदे को लेना है ताकि बीच में एक और फंदा बन जाया एक्ट्रा इस सिलाई को फिर से प्लेन बनाना है बहुत इजी डिसाइनर और जो कि स्वेटर का घर में बना हुआ बहुत अच्छा लगता है और खासकर छोटे बच्चों कि स्वेटर में तो अगर जाले आप इस तरह से नहीं बना सकते हो तो आप इस तरह से भी कर सकते हो ऐसे भी दागे को पीछे करके ऐसे रख किया और नॉर्मली बना लिया जैसे बनाते हो विटी से लाएं ऐसे और जाली डालने के लिए है अगर उस तरह से आपको नहीं बन पा रहा हो तो आप इस तरह से भी जाली बना सकते हो और यह वाली सिलाई फिर से उल्टे यह आ गया हमारी जाली और इस सेट पहले फंदे को ऐसी उठाएंगे फिर आगे की सेट करके दो फंदे लेंगे और फिर जाली इस तरह से 1,2,3,4 यहां पर हमें 6 फंदे करने हैं सबसे पहले जब तक 6 फंदे नहीं हो जाते हैं तब तक हम इसी तरह से बनाते रहेंगे त्री,4 और यह 5 हो गए अभी और यहां फिर ऐसी पहले फंदे को ऐसी उठा लेंगे धागे को आगे की साइड करके दो फंदे बनाएंगे फिर जाली बनाएंगे तरह से बनाएंगे तरह से बनाएंगे तरह से बनाएंगे तरह से बनाएंगे अब हम यहां काउंट कर लेते हैंगे तरह से बनाएंगे तो 6 फंदे हो गए तो हम यहां पे जाली डालेंगे इस तरह से धागे को पीछे करके और इन फंदों को सीधा बनाएंगे और यह हम आगे किसे इस तरह से बनाएंगे यह हमने यहां से बनाना स्टार्ट के अब हम यहां पोंचेंगे तो यहां पे एक जाली लेके और जो फंदे थे वह हमने सीधे बना लिये यहां पे एक फंदा जोओद अब यह जो हमारी सिक्स फंद है मैं इसी तरह से बनाते रहेंगे इसको सीधे और इस अलटा सीधा करके तो यह इस से प्लीन भंद जायेंगा यह फंदा सी यह वाली ऑह सिलाय प्लीन बनाएंगे इस तरह से, और यह हमारी जाली है, इसको भी प्लेन बनाएंगे, जाली है हमारी हमेशा, मलब जितना भी हम बनाऊगों, इसमें एक ही जगह जाली पड़ेगे, जहां पे मलब तेन फंदों के बाद, जो हमने फॉर्स्ट से स्टार्ट किया था, इस तरह से दो, एक फंदे को ऐसे उठाके, दो ऐसे तरह से बना लेंगे, और यहां पर फिर से जाली, तो जो हमने जाली बाला था, पहला फंदा जो बनाए था, उसको हम उल्टा बनाएंगे, और जो यह छे फंदे थे, उनको हम फिर से सीधा बनाएंगे, तो इस तरह से जा दागे को आगे की साइड करके छे फंदे बना लेंगे, चार, पांच और छे, अब इस इलाए को फिर से हम उल्टाई बना लेंगे, दागे को आगे की साइड करके, इस तरह से, हमारा डिजाइन बनना स्टार्ट हो गया है, अब इसमें इस फंदे को ऐसी उठा के, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, फिर यहां पे जाली बना के, यह देख रहें ना, जो हमारे सीदे है, वो सीदे बस लास्ट के जो छे है, दो चार्च, यह हमें बना लेंगे बनाने है, तो दागे को आगे की साइड के है, नॉर्मली, और वान, टू, थ्री, फोर, फाइव, और सेक्स, यह दाली सिलाई फिर से प्लेन बना लेते हैं, करको यह दो, तेन फिंदों गार फिर यह प्लेन पे जा लें, यह पे धाने हैं, जो हमारे सीदे चार्ण है, बिटीरादान के है, जाने हों के हैं, जाने हमें, तो पशाप के रहें हैं, तो हमारे सीदे की हैं, पूराण जो उल्टे फंदे चल रहे हो उल्टे और जो सीधे बनाए हमने ये छे लास्ट के ये ही हमें उल्टे बनाने जब तक यहां पर और सिक्स फंदेने हो जाते हैं जो चला हैं दे जब पर देता हैं बनाए हम पर्वाइब कर में बनाए हमने हो जात रहे हो जाता हैं यह कि फिर जाली बना लेंगे 1,2,3,4 फिर फिंदे को धागे को नॉर्मली आगे करके इनको वेटा बना लेंगे यही ज कि बना लेंगे बना लेंगे मी बना लेता लेन पिर आज बना लेता लेता लेताए सार जङ क्पलस्त बजब गड़स्त Оuem जब तक हमें यहां पर 12 यह और 6 यह फंदेर नहीं हो जाते हैं इसी तरह से बनाते रहना है इसी तरह उठाएं के तो 1, 2, 3, 4, 5 तो में नेक्स्ट सिलाई में हमारे पूरे 12 फंदे हो जाएंगे इसको बने बतातां को इस तरह से बना इसी लाएं प्लेवी लगा लेंगे अब इसके बाद जो है हमारे 12 फंदे हो गएं एक दो तीन चार पान छे साथ ताथ नो दस व्यार अब आप तो अब हम क्या करें इन फंदों को उल्टा बनाना स्टार्ट करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले धागा आगे की साथ करके यहां पे जाली डालेंगे वान टू थ्री फोर फाइव एंड सिक्स फंदे हो गए और यह तो हम उल्टे ही बनाते हैं तो इसको भी अभी हम बनाते हैं वान टू थ्री फोर फाइव एंड सिक्स अब हमारे जो यह उल्टे सीधे फंदे जो हम बनाते हैं इनको हम घटा देंगे तो घटाने का तरीका में बताते हैं आपको सबसे फ़ले इस फंदे को ऐसे उठा लिया धागा पीछे करके आगे के इस फंदे को बनाया और इस पीछे वाले फंदे को इस तरह से गिरा दिया इस फंदे को तो यह दो गएक हो गया फिर से इस फंदे को बनाया और पीछे वाले फंदे को उठाके इस से नाकिनी अंदर आ नेक्स्ट इस तरह से इस फंदे को बनाके, पीछे वाले फंदे को उपर उठाके इस तरह से ने खाने, इस फंदे को बनाके, अगर आप काउंटिंग भूल भी चाओ तो इस सेट देख लिए, जो यहां तक हमने जो सीधे बनाया हूँ फंदे, यह हमने सारे खतम कर देना और बचने चाहिए जाली के इतर हम रपस एक ये भी है इस तरह से हमारे एक जो हमने सीधे बनाए थे वो हमारे सारे में ने घटा दिये अब जो उल्टे के उनको हम सीधे बनाया है तो ये उसके आगे प्लेम से लाई लगा लेंगा यहां पर यहां तक बना लिया यहां तक अब आप यहां पर स्टार्ट करेंगे और यहां पर टोटल यहां से यहां तक टोटल बंचेंगे यह जो यह सीधे और इनको घटा के ये जो उल्टे बनाएं उनके उपर सीधे बनाना स्टार्ट कर दें यह जो हमारे सीधे बनाए हुए थे यह हमने घटा दिया है इसे तरह से एक टेट युरलते साब से और जब आप इसमें फंदय उठावगे तो इसको सब्टेच को बिलक trophies नहीं करना है जतना यहैं जतना ही आहसे रखके ह Plशतना हे process यहां पर दागे को आगे करके दो फंदे बनाए फिर जाले बनादे यहां पर वन इस तरह से और यह हम अगर आप मिल ऐसे समझ में नहीं हो तो 6 फंदे याद कर रखने हैं कि 6 हमें जो है सीधे बनाना 1 2 3 4 5 6 दागे को आगे की साइड करके इस तरह से इस से लाई को प्लीन नौर्मली बना लेना है इस अधा इस तरह से लाई को प्लीन नौर्मली बना लेना है इस तरह से लाई तीन फंदे हो गए इसके बाद जाले बनाएंगा और यहां पर यह सिक्स फंदे फर से सीधे ले लेंगे धागे को आगे की साइड करके अब जो हमारा यहां से यही वाला डिजाइन स्टार्ट होगा यहां से यहां पर हमारी जाली है यह और यह हमारे उल्टे फंदे आ गए दो एक जाली दो फंदे उल्टे और छे फंदे जो हमारे सीधी आ गए है अगर आपको मेरा यह डिजाइन अच्छ लेगे तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूले था थैंक यू